हेलो दोस्तों मैं हूँ दिपिका चोधरी आप सभी का सौगत करती हुमारे चैनल और इन्फो हिंदी में साथ सासी उपर वाले लोगों को मोधी सरकार देगी 3000 रुपे महीना आए जानते की कैसे कराए रजिस्ट्रेशन एक बार फिर गरीब और भुजरु लोगों को ध्यान में रखतवे मोधी सरकार ने बड़ा एलान किया है मोधी सरकार ने ऐसे लोगों के लिए 3000 रुपे प्रतिमा देने का एलान किया है जिसके लिए अब तक करीब 45 लाख लोग रजिस्ट्रेशन भी करा चुके हैं केविया सरकार ने ऐसे लोगों के लिए प्रधान मंत्र श्रम योगी मान धान योजना की शुरुवात की है जिसमें और संगर्टी छेत्रे में काम करने वाले श्रमेकों को 60 साल की आयू पूरी कर लेने के बाद 3,000 रुपे महीने की नियूंतम पेंशन मुया कराई जाएगी सरकार ने 2019 में प्रधान मंत्री श्रम योगी मान धान योजना योजना ने पीम एस्वाइम की शुरुवात की थी योजना के तहट 4 मार्च 2021 तक करीब 44.90 लाग श्रमेकों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया है सियोजना में 18 से 40 वर्ष समूओं के ऐसे श्रमेक शामिल हो सकते हैं जिसकी महीने की आमदनी 15,000 रुपे से कम हैं आईए जानते कि कितनी मिलेगी पेंशन PMSYM योजना के तहट 55 रुपे से 2000 रुपे महीना का निवेश किया जा सकता है इसमें 18 साल की उम्र के लोगों को हर मेने 55 रुपे और 30 साल की उम्र के लोगों वालों को 100 रुपे जबकि 40 साल की उम्र वालों को 200 रुपे महीने देने होंगे अगर किसी श्रमिक ने 18 साल की उम्र में PMSYM योजना में अपना रजिस्ट्रेशन करवाया हो तो उसे एक साल में महेच 660 रुपे जमा कराने होंगे उस स्रमिक को 60 साल की उम्र तक 27,720 रुपे निवेश करने होंगे श्रमिक को 42 साल तक पैसा निवेश करना होगा 60 साल की उम्र होने पर उसे 3000 रुपे हर महीने मिलेंगे 12 सरकार की इस योजना को भारती जीवन बीवा निगम LIC के मादम से भी चलाया जा रहा है इसलिए पेंशन का बुकतान भी LIC ही करेगा आई जानते हैं कि कैसे करा है रजिस्ट्रेशन प्रधानमत्री श्रम योगी मांदान पेंशन योजना में रजिस्ट्रेशन कराने के लिए श्रम्मिक को आधार कार्ट बैंक खाता की पास बुक लेकर Common Service Center पर जाकर अपना खाता खुलवाना होगा खाता खुलने के बाद श्रम नीको श्रम योगी कार्ड जारी कर दिया जाएगा दोस्तों अगर वीडियो अपको अच्छा लगा तो लाइक करें वीडियो में दिखें जानकर के अपके लिए कोई भी राता जरूर कोमेंट करें ये वीडियो जुस्तों तक शेयर करना न भूलें और वी से जानकर भरोड़े देखने के लिए हमारे चानल और इंफो हिंदी को सस्क्राइब करें और साथ ही बेल अकन को प्रेस करें ताकि नए वीडियो की सूचना आप तक पहुंसती रहे है